जैसा कि दोस्तों प्रीवियस पार्ट में हमने Nostoc के क्लासिफिकेशन, इसके हैबिटेट और Thallus Structure के बारे में जाना। आज के इस वीडियो में हम Nostoc के रिप्रोडक्शन, इसके सिंगल सेल स्ट्रक्चर और Heterocyst के बारे में जानेंगे और उसके इम्पोर्टेंस के बारे में भी जानेंगे। तो आज का वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के वीडियो में जितने भी टॉपिक मैंने लिए हैं सभी टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं Nostoc के सिंगल सेल स्ट्रक्चर की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो Nostoc है यह एक प्रोकैरियोटिक सेल है और इसके जो सेल का स्ट्रक्चर है वो ग्राम नेगेटिव Bacteria से मिलता है। Cell is surrounded by a cellulose cell wall और इसका जो सेल वॉल होता है वो सेलुलोज से ढका होता है और इसके सेल का स्ट्रक्चर सिलेंड्रिकल या फिर स्फेरिकल होता है। यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसके सेल में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता परंतु थैलाकॉइड्स पाए जाते हैं और इन थैलाकॉइड्स के अंदर जो पिगमेंट होते हैं क्लोरोफिल होते हैं जो कि ग्रीन पिगमेंट है, फाइकोसाइनिन है जो कि ब्लू पिगमेंट है और फाइकोएरिथ्रिन है जो कि एक रेड पिगमेंट है। इसके अलावा इसके सेल के अंदर डीएनए होता है परंतु बिना हिस्टोन प्रोटीन के होता है जिसे हम न्यूक्लियोइड कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं Nostoc के रिप्रोडक्शन की। तो Nostoc में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं पाया जाता, आप याद रखिएगा। तो Nostoc में केवल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन is absent. तो Nostoc में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और vegetative reproduction fragmentation, hormogonia, akinetes और Heterocyst के द्वारा होता है। तो आइए वन बाय वन इनको हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रेगमेंटेशन की। तो फ्रेगमेंटेशन में होता क्या है कि जो Nostoc की कॉलोनी होती है जो बहुत पुरानी हो जाती है, ओल्ड हो जाती है, वो बहुत बड़ी हो जाती है साइज़ में और ये जब एकदम से बड़े हो जाते हैं तो ये टूट कर अलग हो जाते हैं और अलग-अलग नई कॉलोनी का निर्माण करते हैं और इस तरह से Nostoc की न्यू कॉलोनी बन जाती है। और इस तरह से जो Nostoc की ओल्ड कॉलोनी है ब्रेक करके न्यू कॉलोनी का निर्माण करती है, इसे हम बोलते हैं फ्रेगमेंटेशन। नीचे आप फिगर में देख सकते हैं फ्रेगमेंटेशन को, ठीक है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि akinetes के द्वारा कैसे रिप्रोडक्शन होता है। तो आपको बता दें कि akinetes को हम आर्थोस्पोर या फिर रेस्टिंग स्पोर भी कहते हैं। During unfavourable condition some cell of filaments become enlarge and they are covered by a thick wall, they are called akinetes. तो जब कंडीशन अनफेवरेबल होता है तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जो akinetes के फिलामेंट्स है उसके जो सेल होते हैं वो साइज़ में बड़े होते हैं। क्यों बड़े होते हैं? क्योंकि ये अपने अंदर रिजर्व फूड मटेरियल को स्टोर कर लेते हैं और जब कंडीशन फेवरेबल होता है तो ये नए फिलामेंट्स को प्रोड्यूस करते हैं। तो कहने का मतलब है कि जब अनफेवरेबल कंडीशन होता है, जैसे कि इन्वायरमेंट में टेम्परेचर बहुत अधिक हो गया या फिर पानी नहीं है, तो इसके फिलामेंट्स के जो वेजिटेटिव सेल होंगे वे सभी क्या हो जाएंगे, डाई हो जाएंगे। लेकिन जो ये akinetes होता है वो अपने अंदर रिजर्व फूड मटेरियल को स्टोर किए रहता है और जब कंडीशन फेवरेबल आता है तो ये फिर से जर्मिनेट करता है और नए फिलामेंट को प्रोड्यूस करता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Hormogonia की। तो ये जो Hormogonia है ये फ्रेगमेंटेशन के थ्रू बनता है। तो कहने का मतलब ये है कि जैसे ये कोई फिलामेंट है तो फिलामेंट में जब कोई वेजिटेटिव सेल ब्रेक करता है या फिर Heterocyst के पास कोई फिलामेंट ब्रेक करता है तो जो ब्रेक किया हुआ फिलामेंट होता है वो कहलाता है Hormogonia. तो ये जो टूटे हुए फिलामेंट्स होते हैं, ये फिलामेंट्स क्या करते हैं, जब फेवरेबल कंडीशन आता है तो फिर से नए कॉलोनी का फॉर्मेशन कर लेते हैं, या फिर अगर वो कॉलोनी के अंदर है तो वो फिलामेंट क्या करते हैं, ग्रो करते हैं और कॉलोनी के अंदर नए कॉलोनी का निर्माण करते हैं। तो Hormogonia होता क्या है, पहले मैं आपका डाउट क्लियर करा देता हूँ। तो Hormogonia को हम डिफाइन करेंगे, Hormogonia आर ब्रोकन फिलामेंट। अब ये कैसे बनता है, तो Heterocyst के जस्ट नीचे जो सेल होते हैं वो टूटकर अलग हो गए, तो अलग हुआ जो पार्ट है वो एक Hormogonia कहलाएगा। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जो फिलामेंट्स है, फिलामेंट्स में जो वेजिटेटिव सेल है उसमें से कोई वेजिटेटिव सेल डेथ कर गया या फिर उसका डीके हो गया, तो डीके होने के बाद जो फिलामेंट्स का बचा हुआ पार्ट है वो Hormogonia होता है। तो यही Hormogonia आगे चलकर नई कॉलोनी का निर्माण करता है अगर वो कॉलोनी में नहीं है, और यदि कॉलोनी के अंदर है तो कॉलोनी के अंदर ही एक नई कॉलोनी का निर्माण करता है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है Hormogonia, आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन आते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Hormogonia क्या होते हैं और Hormogonia के थ्रू कैसे रिप्रोडक्शन होते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं Heterocyst के थ्रू कैसे रिप्रोडक्शन होता है। तो जैसा कि मैंने बताया था कि Nostoc के फिलामेंट में कुछ कलरलेस लार्ज सेल होते हैं जिनका काम नाइट्रोजन का फिक्सेशन करना होता है, but in rare case they are separate from the filaments. These heterocyst are change into normal reproductive cell and by the process of cell division it is converted into a new filament. तो कभी-कभी ये जो Heterocyst होते हैं यह फिलामेंट से अलग हो जाते हैं और रिप्रोडक्टिव सेल की तरह बिहेव करते हैं और आगे चलकर ये जर्मिनेट करते हैं और जर्मिनेट करके नए फिलामेंट को प्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट है बाय Endospore. तो होता क्या है कि Nostoc की कुछ जातियों में जो Heterocyst होता है वो जाता है सेल डिवीज़न के अंतर्गत, यानी कि वो डायरेक्टली जर्मिनेट नहीं करता, पहले उसके Heterocyst में सेल डिवीज़न होता है और उसके चारों तरफ एक थिन वॉल स्ट्रक्चर बन जाती है, एक पतली लेयर बन जाती है। तो ये जो स्ट्रक्चर होता है इसी को हम बोलते हैं Endospore. तो जब फेवरेबल कंडीशन आता है तो ये Endospore बाहर आते हैं, यानी कि ये Heterocyst के वाल को ब्रेक करते हैं और ब्रेक करके बाहर आते हैं और जर्मिनेट करके नए फिलामेंट को जन्म देते हैं। तो इस तरह से आपने देखा कि Nostoc में एसेक्सुअल और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Nostoc के इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस के बारे में। तो फर्स्ट पॉइंट है Nostoc are important for their nitrogen fixing ability. They are used in paddy field and are also used in increase the nutrient value of the soil. तो जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया था कि जो Nostoc होते हैं उनमें एक स्पेशल स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे हम बोलते हैं Heterocyst, और Heterocyst के अंदर नाइट्रोजनेज एंजाइम पाया जाता है, जिसके कारण इनमें एबिलिटी होती है कि यह एटमॉस्फेरिक जो नाइट्रोजन है उसको फिक्स करके नाइट्रेट के फॉर्म में कन्वर्ट करता है, जिसे प्लांट यूज़ करते हैं। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन का मतलब क्या है? नाइट्रोजन फिक्सेशन का मतलब है कि जो इन्वायरमेंट में फ्री नाइट्रोजन है उसको कन्वर्ट कर देना नाइट्रेट या नाइट्राइट में, जिसे प्लांट यूज़ कर सके। तो पहला तो काम हुआ इसका नाइट्रोजन फिक्सेशन का, और इसी एबिलिटी के कारण जो पैडी फील्ड है यानी कि जो धान के खेत है उसमें यूज़ किया जाता है सॉइल की जो न्यूट्रिएंट वैल्यू है यानी कि जो उपजाऊ क्षमता है उसको बढ़ाने में। नेक्स्ट है they are rich in protein and vitamin C and they are use as a food in various Asian countries. तो जो Nostoc है इसमें प्रोटीन और विटामिन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, तो बहुत सारे जो एशियन कंट्री हैं वहाँ पर ये एज ए फूड यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें Nostoc फ्लैजलीफॉर्मी और Nostoc कम्युनी, ये यूज़ किए जाते हैं एज ए फूड। चलते हैं अगले इंपॉर्टेंट की ओर। तो एक केमिकल होता है पॉलीहाइड्रोक्सी ब्यूटीरेट, जो कि Nostoc मस्कोरम से प्राप्त होता है और ये प्लास्टिक के निर्माण में प्रयोग किया जाता है। तो इसलिए इस जाति का प्रयोग जो इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री है उसमें बहुत किया जाता है। इसके अलावा जो साइनोबैक्टीरियन है इनका यूज़ किया जाता है सी ओ टू को कन्वर्ट करने में बायोफ्यूल्स के रूप में। तो आज के दौर में जो बायोफ्यूल्स है बड़े ही इंपॉर्टेंट है, इनका यूज़ किया जाता है एज ए फ्यूल्स। इसके अलावा वाटर में जो वाटर पोल्यूटेंट्स हैं उनको डिग्रेड करने में। इसके अलावा आप नीचे देख सकते हैं Nostoc की कुछ जातियां हैं जिनका यूज़ किया जाता है as a anti bacterial and as a antiviral activity में। तो इस एक्टिविटी के कारण इनका यूज़ फ्यूचर में एज ए ड्रग्स मैन्युफैक्चर में किया जा सकता है। इसके अलावा Nostoc की एक जाति है Nostoc कम्युनी, जिसका यूज़ किया जाता है एज ए सलाद, और Nostoc की एक जाति है Nostoc फ्लैजीफॉर्मी, जिसका यूज़ किया जाता है फैट चॉय के रूप में, और चाइना में इसका यूज़ किया जाता है एज ए वेजिटेबल। तो ये थे Nostoc के कुछ इकोलॉजिकल इम्पॉर्टेंट, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा Nostoc से जुड़ा हुआ आज का सेकंड पार्ट, और इसी पार्ट के साथ Nostoc से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे वो सभी खत्म होते हैं। तो आने वाले दिनों में हम फाइकोलॉजी से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।